नमस्कार, capital TV का प्राइम टाइम शो देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। दिल्ली के भ्रष्टाचारी मुख्यमंत्री जेल में है और बाहर आम आदमी पार्टी के नेताओं का ड्रामा जारी है। हर दिन आम आदमी पार्टी की तरफ से झूठे झूठे आरोप लगाए जाते हैं। आज संजय सिंह ने press conference करके बड़ी बड़ी बातें कही और झूठ बोलने की ऐसी हद पार कर दी कि सुनकर भी सच शर्मा जाए। केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल जो आए दिन केजरीवाल से मुलाकात करने तिहाड़ जाती हैं, केजरीवाल के संदेश को मीडिया तक पहुंचाती हैं और आज संजय सिंह कह रहे हैं कि केजरीवाल की पत्नी को मुलाकात के लिए रोका जाता है। केजरीवाल से जेल में पत्नी फेस टू फेस नहीं मिल पाती है, कांच की खिड़की से मुलाकात होती है। बीजेपी के दबाव में तिहाड़ जेल प्रशासन है और केजरीवाल को तिहाड़ जेल में टॉर्चर किया जा रहा है। तो ये कौन सा नया ड्रामा है आम आदमी पार्टी का, बताएंगे आपको। साथ ही बड़ी अपडेट आपको दे देते हैं। 15 अप्रैल को दो जजों की बेंच केजरीवाल की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई करेगी। साथ ही के कविता से सीबीआई के सवालों ने केजरीवाल की मुश्किलें और ज्यादा पैदा कर दी है, इस पर भी चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। ये संजय सिंह क्या आरोप लगा रहे हैं, कैसी सुविधा चाहते हैं मुलाकात के दौरान?
धन्यवाद। देखिए, मुलाकातों को लेकर के अजीबोगरीब बयान संजय सिंह की तरफ से आया। और सबसे मजेदार बात मैं आपको बताऊं, मैं तो आऊंगा भाभी जी के ऊपर। एक कहानी आ रही है कि केजरीवाल की जिद है कि भगवंत मान को तिहाड़ जेल लाया जाए। पंद्रह तारीख को मुलाकात होनी है। संजय सिंह क्यों इस तरह के press conference कर रहा है, यह भी समझ लीजिए। जब यह मुलाकात का सिस्टम बनाया गया था तो केजरीवाल से मिलने के लिए भगवंत मान और संजय सिंह दोनों ही एक साथ जाने वाले थे, लेकिन जेल प्रशासन ने कहा एक आदमी जाएगा तो चीफ मिनिस्टर आएगा। भाई ऐसी क्या बात हो गई है? जेल प्रशासन मीटिंग पे मीटिंग कर रहा है, कहां मिलना है, कैसे मिलना है। और यह भी जानकारी आ रही है कि जब भगवंत मान और केजरीवाल मिलेंगे वहां पे तीन तीन बड़े वरिष्ठ अधिकारी वहां मौजूद होंगे। पहले इनको लग रहा था कि भाई कोना कुतरों में कहीं बैठ करके आपस में कुछ बातचीत, क्यों बुलाया जा रहा है?
क्या हुआ है? पंजाब के तमाम राज्यसभा सांसद वो केजरीवाल के साथ नहीं है, ट्वीट भी नहीं किया, प्रदर्शन में भी नहीं है, न रामलीला पहुंचते हैं, न जंतर मंतर पहुंचते हैं। और पंजाब की सरकार के ऊपर जिसके जरिए केजरीवाल पूरा ऑपरेट कर रहे थे, राघव चड्ढा, वो डी फैक्टो चीफ मिनिस्टर था, वो चीफ मिनिस्टर, वो डिफैक्टो चीफ मिनिस्टर, इसका लाडला गायब है। तो कुछ तो खिचड़ी पक रही है। और शायद लोग ये कह रहे थे कि संजय सिंह को बिठा करके संजय सिंह के हवाले के भाई आप अपने मन से कोई काम नहीं करोगे, संजय सिंह जो जो बोलेगा वो काम करोगे। भाई मिलने का क्या मतलब है? मिलने का क्या मतलब है? क्या सिस्टम था पहले, ये भी समझ लीजिए। हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार इस तिहाड़ी केजरीवाल ने एक ऐसा ड्रामा किया जिसपे मीडिया और खास करके ये लेफ्ट लिबरल कबाल ने आज तक डिस्कशन नहीं किया।
जी।
माल का कमाल, एडवर्टीजमेंट, दो राज्यों के बीच एमओयू होता है क्या? तो पंजाब और दिल्ली की सरकार के बीच एमओयू हुआ कि हम लोग आदान प्रदान करेंगे आइडियाज की। आप ये समझिए, ये इसने इंस्टीट्यूशनलाइज कर दिया और सारे अधिकारी इसी एमओयू के तहत वो केजरीवाल और दिल्ली में आते थे, जाते थे। मीटिंग हो रही है तो मीटिंग में केजरीवाल भी बैठा हुआ है और पंजाब के सारे अधिकारी हैं, मुख्यमंत्री साइड में बैठा हुआ है। कहां? तो शीश महल के बगल वाला जो कैंप ऑफिस है वहां। केजरीवाल जेल में तो कोई अधिकारी आएगा नहीं, भगवंत मान भी नहीं आएगा। ग्रिप जा रहा है। अब समझे बात को, यह अनायास नहीं हुआ है कि भगवंत मान के तमाम लोग, पंजाब के तमाम राज्यसभा सांसद वो साइलेंट हुए हैं। ये अनायास नहीं है।
जी।
राजनीति बड़ी क्रूर चीज होती है। यहां तो पत्नी पति को जो है गच्चा देकर के सत्ता पे बैठ जाती है, ये तो दूसरे लोग हैं। और Bhagwant Maan, he wanted to get rid of it, क्योंकि वो ऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं। देखिए किस तरह से गले मिल रहा था संजय सिंह से। अच्छा हुआ गया केजरीवाल, मेरे माथे से बला हटी।
जी।
देखिए कोई पंजाब में तुम्हारी सरकार है, कहीं कोई केजरीवाल वेजरीवाल को लेकर के कुछ चल रहा है पंजाब में? कुछ नहीं चल रहा है, कोई प्रोटेस्ट नहीं है।
कोई प्रोटेस्ट।
I am happy, चलो भाई अच्छा गया। अब दूसरी दिक्कत क्या है दूसरी दिक्कत यह है कि कविता का बयान, कविता से जो आज पूछताछ हो रही है, जो जानकारियां आ रही है, वो माइंड बॉगलिंग है।
क्या क्या सवाल पूछे जा रहे हैं सीबीआई की तरफ?
देखिए, सवाल तो ऐसे ऐसे हैं कि केजरीवाल नप जाएगा उसके अंदर। पूछा जा रहा है केजरीवाल से कब मिली थी तुम, किसके जरिए मिली, कितनी बार फोन हुआ, मनीष सिसोदिया से कब मिली, और ये सारे सबूत इन लोगों ने इकट्ठा कर लिया है। पूछा जा रहा है कि फला फला तारीख को इस फाइव स्टार होटल में आप क्यों आई थी, किससे मुलाकात हुई थी, और यहां तक बताया जा रहा है, पूछा जा रहा है कि क्या इन मीटिंग्स में जो नई एक्साइज पॉलिसी बनी उसका ड्राफ्ट कोई दिखाया था, पैसे विजय नायर को कैसे दिए गए। के कविता को लेकर के आम आदमी पार्टी एक शब्द नहीं बोल रही है। बहुत बड़ी दुविधा, ये बहुत बड़ा संकट है। इसका मतलब है कि साउथ लॉबी, जिसमें से बहुत सारे लोग ऑलरेडी सरकारी गवाह बन गए हैं, केजरीवाल और उसके गैंग को लग रहा है कि के कविता के कहने पे ही ये लोग टूट गए और ये लोग जाकर के हकीकत बता दे रहे हैं ईडी के सामने और सीबीआई के सामने। अब आज समझिए, और कहीं के कविता अपने आप को बचाने के लिए सरकारी गवाह बन गई तो ये तो गई भैंस पानी में, खत्म। और जिस तरीके से दबोचा है सीबीआई ने के कविता को, उसके पास बचने का रास्ता बहुत ही कम है। सबसे बेस्ट ऑप्शन कोई भी उसका जो वकील होगा, जो उसकी भलाई चाह रहा होगा, उसको यही सलाह देगा कि सब कुछ कबूल कर लो, सरकारी गवाह बन जाओ, सजा जो है वो माफ हो जाएगी, अदरवाइज झेलते रहना। जैसे मनीष सिसोदिया चल रहा है, डेढ़ साल हो गया, उसी तरीके से आपको भी इसमें झेलना पड़ेगा। तो एक दूसरी दिक्कत वहां, लेकिन इस दिक्कत को जांचते परखते हुए पार्टी के अंदर कि जैसे ये भगवंत मान और उसके तमाम जो लोग हैं, ये सारे लोग क्यों अपने हिसाब से काम कर रहे हैं? क्योंकि डीप डाउन they know ये बाहर नहीं आएगा, और बाहर नहीं आएगा तो किसी को माथे पे अब चढ़ने नहीं देना है। ऐसा नहीं कि जैसे राघव चड्ढा माथे पे चढ़ के सारा कुछ करवा रहा था, अब यहां पंजाब के ऊपर, पंजाब की सरकार के ऊपर किसी का आधिपत्य स्थापित नहीं होने देना है, इसलिए विद्रोह चल रहा है। और इसीलिए दिल्ली के अंदर में भी बवाल चल रहा है कि आज न कल सुप्रीम कोर्ट से फैसला उल्टा पुल्टा आ गया तब तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी, तो आप क्या करोगे?
ड्रामा, झूठ।
इसमें तो ये एक्सपर्ट ही है।
अरे इनका तो दुनिया में कोई इसके बराबर नहीं है। कह रहा है कि भाई सुनीता भाभी को मिलने नहीं दे रहा फेस टू फेस। अच्छा कंपनी गार्डन बना दो तिहाड़ के अंदर, वहां दोनों मिलेंगे, है ना। दिल्ली का मौसम भी ठीक था, संदेश नहीं आ रहा है यार। भाई कल मुलाकात हुई थी तो केजरीवाल संदेश नहीं दे रहा है या संदेश देना भूल गया? कहां है वो आतिशी मार्लेना? मेरी आंखों में आंसू आ रहे हैं। एक व्यक्ति जिसको जेल में डाल दिया गया वो अपनी चिंता ना करके दिल्ली के लोगों की चिंता में इतना परेशान है कि उसने खत लिखा है, आदेश दिया है कि उसे जानकारी मिली है कि कुछ कुछ इलाकों में पानी की सप्लाई ठीक से नहीं हो पा रही। क्या ड्रामा है भाई।
जी।
ये फिल्म वाले भी जो है वो पानी पिएंगे इसके सामने, इतना बड़े चालबाज लोग हैं। अब क्या हुआ, दो चिट्ठी आई, दो आदेश आया, एक आतिशी को एक सौरभ को, और बाकी लोगों को आदेश नहीं आया। पुलिस कंप्लेन हो गया कि भाई आदेश कहां से आ रहा है। तुरंत केजरीवाल जो है गिरगिट की तरह अपना रंग बदला और बोला कि भाई आप चिट्ठी पिट्टी मत करो, फंस जाओगे, जवाब देना पड़ जाएगा। भाई क्यों बंद हो गया? फिर संदेश आना भी बंद हो गया। मैडम गई थी तो मैडम गई थी तो आपको आदत पड़ गई है शीश महल की, है ना। साढ़े चार लाख के कमोड के ऊपर फ्रेश होने वाला व्यक्ति, उसको तिहाड़ में मन लगेगा, है? तो भाभी जी गई तो उनके लिए क्या पूरा वहां पे सोफा बिछाया जाए, एयर कंडीशन लगा करके भाई आएंगे, खाना पीना, फाइव स्टार होटल है, जेल में है वो। अब अगर जेल में है तो जेल के नियम कानून के हिसाब से ही चलेगा। और ये इतने फ्रॉड हैं, ये Sanjay Singh को अगर लग रहा है टॉर्चर हो रहा है तो सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं जा रहे हो, हाई कोर्ट क्यों नहीं जा रहे हो? और ये सब तब कर रहा है ये लोग जब ये तिहाड़ का प्रशासन दिल्ली सरकार के अंदर आता है। कौन है तुम्हारा जेल मंत्री? सौरभ भारद्वाज। क्यों नहीं पूछ रहे हो उससे? किस तरह से लुंज पुंज तरीके से सरकार चला रहे हो? तुम्हारा गॉडफादर, तुम्हारा नेता, तुम्हारा मेंटोर वो जेल के अंदर में है और तुम वहां उसको टॉर्चर करवा रहे हो। भाई सारे लोग जो मिलते हैं वो लोहे की जाली होती है। फिल्मों में आप देखते हैं, इधर से बात करो उधर से सुनो, तो नहीं, इनको स्पेशल प्रिविलेज चाहिए। एक स्पेशल प्रिविलेज लेकर के बैठा हुआ था ना सत्येंद्र जैन, अभी तो देखिएगा, अभी तीन चार दिन के बाद ये लोग कहना सुप्रीम कोर्ट से बेल रिजेक्ट हुआ, केस हारेगा, तुरंत तबीयत खराब होना शुरू हो जाएगा इन लोगों का। ये सत्येंद्र जैन ने देखिए सारा काम ये लोग किया है, खुद के किए हुए काम में फंसा है ये लोग। बोला अधिकारी जो है वहां पे, भाई क्यों करेंगे अधिकारी?
थोड़ा सा रिलैक्सेशन दिया था, लगे वहां मसाज पार्लर खोल के बैठ गए, मसाज करवा रहे थे रेपिस्ट से सत्येंद्र जैन। कोर्ट नहीं इसलिए रिलीफ देती है कि कोर्ट ने सत्येंद्र जैन को कहा कि भाई तबीयत खराब है, तो लीड सारे लोगों का किडनी लीवर सब खराब हो जाता है चार दिन के अंदर में। तो पहली बार जब किया तो उसको कहा कि भाई ठीक है हॉस्पिटल में ही उसको एडमिट करा दो, तो हॉस्पिटल में एडमिट हो गया। दिल्ली सरकार के हॉस्पिटल ईडी वाले ढूंढते ढूंढते पहुंचे कि भाई जरा पता करें कि भाई सत्येंद्र जैन की तबीयत कैसी है। तो जब अंदर घुसे कमरे में तो बीबी बगल में बैठी हुई थी, ठहाका चल रहा है, हा ही चल रहा है। ईडी अधिकारियों को देखा तो चोर की तरह जो है बगल से ऑक्सीजन मास्क लगा रहा है, ये कर रहा है। उसके बाद ड्रामा करने लग गया कि मेरा तबीयत खराब है। <laughs> ये एक्चुअली हुआ है। तो फिर जाकर के ईडी वालों ने कोर्ट में जाकर के कहा कि ये ड्रामेबाज है, ड्रामा कंपनी है, कोई पॉलिटिकल पार्टी लीडर नहीं है, ये सब एक्टर सब हैं। तो कैंसिल हुआ, फिर जेल भेजा गया। फिर साल भर बेल नहीं मिला तो खाना पीना सब बंद कर दिया, उपवास कर करके दाढ़ी बढ़ा लिया, सारा कुछ कर लिया, उसके बाद एडमिट हो गया। वो फोटो दिखा करके जज भी लगे कि भाई अगर बेल नहीं दे, कल कुछ हो गया तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी, लोग कहेंगे भाई जजेस जो है वो बेल दे दिए होते तो कौन सा आसमान गिर गया होता। फिर उसके बाद रेगुलर बेल के लिए अप्लाई किया, अभी हाल की बात मैं बता रहा हूं, तो उसका बेल रिजेक्ट हो गया। फिर उसने लगा दिया कि मेरी तबीयत खराब है। जज ने कहा तबीयत तबीयत खराब नहीं, वापस तिहाड़ जाओ, बहुत ड्रामा हो गया है। तो बार बार आप वही जज होते हैं, वही राउज एवेन्यू कोर्ट है, वही आ, हाई कोर्ट है, वही बेंच जो है आपको हर जगह मिलता है। तो जजेस भी तो रोज देख रहे कि भाई रोज नया नौटंकी करने के लिए आ जाता है। तो अभी पंद्रह तारीख को देखिए, ये सारी चीजों को लेकर के बड़ी मुश्किल पैदा होने वाली है केजरीवाल को। एक दूसरी समस्या, तीन मुसीबत है केजरीवाल के सिर के ऊपर जो मंडरा रही है। एक, पंजाब इसके हाथ से फिसलता चला जा रहा है। दूसरा, ये जो लीगल केस है वो स्लिप करता चला जा रहा है। और तीसरा, दिल्ली में पार्टी की हालत बड़ी खराब होती चली जा रही है। और तीनों ऐसी मुसीबत है जो केजरीवाल के लिए बड़ा हानिकारक साबित होने वाला है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो केजरीवाल का बचना मुश्किल है, आम आदमी पार्टी के भी नेता इस बात को समझ चुके हैं। फिलहाल सभी की निगाहें 15 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई पर टिकी है, पर जो ईडी के पास सबूत है उससे केजरीवाल बाहर निकल नहीं पाएंगे। और इस घोटाले में सीबीआई भी एक्शन मोड में आ चुकी है। कि कविता से सीबीआई तीखे सवाल पूछ रही है, जिससे केजरीवाल की सांसें अटक गई है। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।